प्रदेश व केंडि सरकार गायों को लेकर अक्सर वकालत करती नजर आती है आए दिन कहीं न कहीं गायों को लेकर देश में दंगा फसाद और हत्याएं गौरक्षा के नाम पर होती रहती है और हिंदु धर में गाय को माता का स्थान दिया जाता है लेकिन हकीकत कुछ और है आज आपको एक ऐसी हकीकत दिखाने जा रहा है जिससे देखने के बाद आप दंग रह जाएंगे तो आईए आपको दिखाते हैं कि क्या है ये पूरा मामदा सिधातनगर जिले के धेबरवा थाना छेटर के जकहिया चौराहे के पास हाईवे पर एक गाय मरी पड़ी हुई है और इस हाईवे का रास्ता पडोसी देश नेपाल को जोडता है ये गाय पूरी तरह से सर चुकी है जिससे बहुत ही जादा बदबु आ रही है और रहगीरों को आने जाने में बड़ी दिक्कत हो रही है अब सोचने वाली बात ये है कि इसी जिले में चार विधायक और एक भाजपा सांसाद और एक भाजपा सहयोगी दल अपना दल के विधायक है इनके होते हुए भी गाय की ऐसी दुरदशा हो रही है इसको देखते हुए ये सवाल करना गलत नहीं होगा कि गौर अक्षप जो आए दिन कहीं न कहीं बावाल काटने के साथ ही लोगों को पीड़ते रहते हैं क्या आज उनको ये गौम आता दिखाई नहीं दे रही है जो कई दिनों से इटवा बढ़नी रोड के जखहिया चौराहे पर बृत पड़ी हुई है उनको ना ही कोई देखने वाला है और ना कोई सुपूर्द लेने वाला है क्या इसी तरह गाय रोड पर मरती रहेंगे और लोग गाय के नाम पर केवल राजनीत ही करते रहेंगे यह पर गाय भी पड़ी है मरी इसको लेकर कोई नहीं देख रहा है काफी गाय सर्चिती है कोई देख नहीं रहा है इसको इसको बाव में मरी ते जला के रख दे अच्छा काफी दिनों से रखी है कोई नेता होता आया था इसे देखने या कोई गोर अच्छा वाली कोई नहीं आया था